नमस्कार दोस्तों, आप सबको सुधाकर आर्य का प्यार भरा नमस्कार। ये एक नई सीरीज स्टार्ट कर रहा हूँ, कुछ ऐसी कहानियाँ, लघु कहानियाँ, जिसको मैंने शीर्षक दिया है DIL KO CHU LENE WALI KAHANIYAN। एक छोटा सा पक्षी, चिड़िया, जो हमारी कॉमन स्पैरो चिड़िया है, वो रेगिस्तान में बीमार हो गई। इतनी बीमार हो गई कि वो ना उड़ सकती थी, ना पानी के स्रोत के पास जाकर पानी पी सकती थी और ना ही वो फुदक फुदक के चहचहा सकती थी। एक दिन जब वो चिड़िया उदास एक रेगिस्तान में बैठी हुई थी, तभी उसको एक कबूतर दिखा। उसने कबूतर से पूछा, कबूतर भाई कैसे हो तुम? कबूतर ने कहा, मैं बहुत अच्छा हूँ। कहाँ जा रहे हो तुम? उसने कहा कि मैं स्वर्ग लोक जा रहा हूँ भगवान से कुछ बात करने के लिए। चिड़िया की आँखों में आँसू आ गए। उसने कबूतर से कहा, जब आप जाओ वहाँ पर तो भगवान जी से ये पूछना कि मेरे कष्ट कब खत्म होंगे। कबूतर ने हामी भरी और चिड़िया को बोलकर वो उड़ गया कि आते वक्त वो जरूर उसको भगवान का संदेश देंगे। जब वो भगवान के पास गया स्वर्गलोक में, तो उसने भगवान से पूछा कि भगवान जी, एक छोटी सी चिड़िया वो उड़ नहीं सकती, प्यासी रहती है, बीमार रहती है रेगिस्तान में। उसने पूछा है कि मैं कब तक ठीक हो जाऊँगी? भगवान ने कहा, उस चिड़िया को अभी भी सात साल लगेंगे, उसके कर्मों की सजा है और उसको सात साल और लगेंगे ठीक होने में। ये सुन कबूतर उदास हो गया। कबूतर ने भगवान से कहा कि अगर मैं उसको ये बात बताऊँगा तो वो और हताश हो जाएगी, तो कृपया मुझे कुछ ऐसा उपाय बताइए कि जिससे वो फिर से खुश हो जाए और उसके ये सात साल बहुत आराम से कट जाए और वो जल्द ठीक हो जाए। भगवान ने कहा कि उसको जाकर ये कहो कि उसके ज़िंदगी में जो भी कुछ हो रहा है उसके लिए वो सिर्फ ये शब्द बोले, जो भी भगवान तुम मेरे लिए कर रहे हो बहुत अच्छा कर रहे हो, मैं तहे दिल से तुम्हारा शुक्रिया अदा करता हूँ। कबूतर उड़ते हुए जब वो रेगिस्तान पहुँचा तो उसने चिड़िया को यही बात कही कि भगवान ने कहा है कि जो भी कुछ हो रहा है उसके लिए आप हमेशा ये कहें कि भगवान जो भी तुम कर रहे हो मेरे अच्छे के लिए कर रहे हो और इसके लिए मैं तहे दिल से तुम्हें शुक्रिया अदा करता हूँ।
ये बोल कबूतर उड़ गया। चिड़िया के मन में ये बात आ गई। उसने संकल्प ले लिया। वो उड़ने की कोशिश करने लगी तो वो जा गिर पड़ी। तो उसने भगवान को कहा, भगवान, जो भी कुछ आप मेरे लिए कर रहे हो, अच्छा कर रहे हो, मैं इसके लिए आपको शुक्रिया अदा करती हूँ। थोड़ी देर बाद उसको प्यास लगी पर पानी नहीं मिला तो उसने मन मारकर भगवान को फिर ये कहा कि भगवान, जो कुछ भी आप कर रहे हो, अच्छा कर रहे हो, मैं आपको तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। शाम हो चली थी, ना उसका कोई आशियाना था और थोड़ी बहुत आंधी चल रही थी, बारिश हो रही थी और उसकी आँखों में धूल आ रही थी। फिर भी उस पक्षी ने बड़े हिम्मत से भगवान को कहा कि भगवान जी, आप जो कुछ भी कर रहे हो मेरे लिए अच्छा कर रहे हो, मैं इसके लिए आपको तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। कुछ दिन बीत चले, कबूतर फिर से वहाँ से गुजर रहा था तो उसने एक बहुत ही अजूबा देखा। उसने देखा कि चिड़िया के पंख निकल आए हैं, वो फुदक रही है, वो चहचहा रही है, वो एक छोटे से तालाब के पास बैठी है, उसने एक नया आशियाना बना लिया है, एक नया घोंसला बना लिया है, उसके पास पानी है, खाने की चीज़ें हैं और वो चर्प कर रही है, चहचहा रही है, खुशी से नाच रही है, गा रही है। और उसकी खुशी को देख के कबूतर को बड़ा आश्चर्य हुआ कि भगवान ने तो कहा था कि सात साल लग जाएँगे इसके दुखों को खत्म होने में। तो उसने चिड़िया से पूछा, चिड़िया, ये क्या राज है कि जो तुम इतनी जल्दी ठीक हो गई? चिड़िया ने कहा, भाई तुमने मुझे कहा था ना कि हर बात में हम भगवान का शुक्रिया अदा करें और कहें भगवान जो भी तुम मेरे लिए कर रहे हो, अच्छा कर रहे हो, अच्छा समझ कर कर रहे हो, मैं तहे दिल से तुम्हारा शुक्रिया अदा करती हूँ। मैंने इस शब्द को, इन बातों को इतना कहा, इतना कहा पिछले सात दिनों में कि मैं ठीक हो गई, मेरे पंख उड़ाए, मैं चहचहाने लगी, मेरा मन ठीक हो गया, मेरी बीमारी ख़त्म हो गई, मैं बहुत अच्छी हो गई। ये सुन कबूतर बहुत खुश हुआ। कबूतर जब भगवान के पास गया तो कबूतर ने भगवान जी को कहा, भगवान जी ये तो गजब हो गया। आपने कहा था कि सात साल में उसकी पीड़ा खत्म होगी, पर उसकी पीड़ा तो सात से दस दिन के अंदर ही खत्म हो गई। तो भगवान जी ने उस कबूतर को कहा कि उस पक्षी ने इन सात से दस दिनों में मेरे को इतना शुक्रिया अदा किया, इतना शुक्रिया अदा किया कि उसके सात साल के जो कष्ट थे वो सात दिन में दूर हो गए।
ये बहुत सरल, सच्ची बात है, जिसको अगर आप अपनी ज़िंदगी में ले लें तो आपकी ज़िंदगी भी बहुत जल्दी अच्छी हो जाएगी और आपके जो लंबी पीड़ा है वो कुछ क्षणों में ठीक हो जाएगी। हर हर हाल में भगवान का शुक्रिया अदा करें, जैसे हैं उसमें शुक्रिया अदा करें और कहें, भगवान, जो कुछ भी आप मेरे लिए कर रहे हो अच्छा कर रहे हो, मैं तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। इस बात ने हमारी ज़िंदगी, सबके ज़िंदगी में इतना बदलाव ला दिया है कि जिसने भी इन बातों को अमल किया, वो आज सुखी है, उसके कष्ट कम हैं और अगर उसके कष्ट हैं तो वो सहनीय हैं। मेरी आप सबसे यही दरख्वास्त है कि अगर ये लघु कहानी जो DIL KO CHU LENE WALI KAHANIYAN है आपको अच्छी लगे तो कृपया इसको और फॉरवर्ड करें, इसको लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी मन को छू लेने वाली कहानियाँ मैं आपके पास और लेके आऊँ। आप सभी को सुधाकर आर्य का नमस्कार, bye bye, thank you so much.